हाय, मैं हूं अनुपा और वॉलनट सरप्राइज में आप सबका स्वागत है। हम देख रहे हैं वॉलनट की बहुत ही बढ़िया, यूनिक और इनोवेटिव रेसिपीज, और अब मैं जो रेसिपी आपको दिखाने वाली हूँ वो उतनी ही इनोवेटिव और यूनिक है। जी हाँ, मैं बनाने वाली हूँ पंपकिन और वॉलनट की कुल्फ़ी। कुल्फ़ी हमने कई सारी देखी है, पिस्ता कुल्फ़ी, केसर कुल्फ़ी, चॉकलेट कुल्फ़ी, बादाम कुल्फ़ी, पंपकिन और वॉलनट की कुल्फ़ी जी हाँ बहुत यूनिक है। जल्दी से बनाते हैं ये कुल्फ़ी और इसे करने के लिए हमें थोड़ी सी तैयारी करनी है। पंपकिन है मेरे पास जो है लाल कद्दू, और इसे हमने इस तरह से पतले पतले पीसेस में काट लिया है, बट इसे हमें पकाना है because कच्चा कद्दू हम ऐसे नहीं डाल सकते कुल्फ़ी में। तो एक फ्राइंग पैन ले लेते हैं और उसमें हम डालेंगे ये कद्दू के पीसेस। और जितना अच्छा पीला ब्राइट येलो कद्दू होगा उतनी अच्छी ये कुल्फ़ी बनेगी, क्योंकि ये जो कद्दू है जितना ब्राइट होता है उतना ज़्यादा मीठा भी होता है। तो ये कद्दू ले लिया मैंने, जिसमें मैं डालूंगी थोड़ी सी चीनी, और ये चीनी के साथ हम इसे पका लेंगे। तो पहले चीनी पिघल जाएगी, उसके बाद कद्दू सॉफ्ट हो जाएगा और इसे अच्छी तरह से स्ट्यू करना है। ये जो पूरा प्रोसेस है, जो हम ये इस तरह से इसे पकाते हैं, इसे कहते हैं स्ट्यूइंग। तो कद्दू जो कि पंपकिन है, इसे हमें स्ट्यू कर लेना है और स्ट्यू होने के बाद जो कि पूरा सॉफ्ट हो जाएगा, पल्पी हो जाएगा, उसके बाद इसे हम पीस लेंगे। और साथ में हम डालने वाले हैं वॉलनट्स। वॉलनट्स की प्रॉपर्टीज़ के बारे में क्या कहना, बहुत ही हेल्दी होते हैं। अगर आप सोचो कहीं बाहर जा रहे हो और आपने ब्रेकफास्ट नहीं किया हो तो एक मुट्ठी वॉलनट्स ले लीजिए, अपने पॉकेट में डाल दीजिए, बस चलते चलते आप एक एक वॉलनट खा लीजिए। दस से पंद्रह वॉलनट्स आप इजीली एक दिन में खा सकते हो। एक तो इससे कोलेस्ट्रॉल भी कम हो जाता है और इसमें ढेर सारा फाइबर भी होता है। इसे बस हम थोड़ा सा मिला लेते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी भी हमें डालना है, नहीं तो ये जो चीनी है ये थोड़ी कैरेमलाइज हो जाएगी। बस थोड़ा सा पानी हमने इसमें डाल दिया और पानी डालने के बाद एक और बार इसे मिक्स कर लेते हैं। जब हम कुल्फ़ी की बात करते हैं तब दो बहुत ही फेमस नाम मुझे याद आते हैं, एक है रोशन की कुल्फ़ी और दूसरी अशरफी की कुल्फ़ी। तो ये कुल्फ़ी उससे भी बेहतर बनने वाली है। तो इसे पहले हम पकाएंगे और साथ में यहाँ पे एक बर्तन में मैंने दूध रखा है जो कि कई समय से उबल रहा है। ये देखिए, आपने अगर दो लीटर दूध लिया हो तो उसे धीरे धीरे रिड्यूस करके सेवन फिफ्टी साढ़े सात सौ एम एल तक हमें रिड्यूस कर लेना है। और उसके बाद फिर इसमें हम कई सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे और बनाएंगे हमारी कुल्फ़ी। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा केसर। केसर डालने से एक तो अच्छा फ्लेवर भी आएगा और बढ़िया कलर भी आएगा। तो ये सारा केसर हम इसमें डाल देते हैं। उसके साथ हम डालेंगे इसमें हरी इलायची पाउडर।
अब डालते हैं इसमें मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, दूध जो है और गाढ़ा हो जाता है, कुल्फ़ी जो है वो एकदम क्रीमी बन जाती है। पर मिल्क पाउडर डालने के बाद आपको इसे इमीडिएटली मिक्स कर लेना है, नहीं तो इसके लम्स हो जाते हैं। फटाफट मिक्स कर लीजिए। और इसके साथ देखिए ये पैन में मैंने जो कद्दू पकने रखा था वो भी हो चुका है, एकदम सॉफ्ट एंड पल्पी। ये देखिए इस तरह से हमें इसे पका लेना है। एक्चुअली आप देखा जाए तो अगर मैं इसे ऐसे ही मसल दूंगी तो भी इसका अच्छा पल्प बन जाएगा, पर हम इसे एक बार मिक्सी में घुमा लेंगे, इसका एक फाइन पेस्ट कर लेंगे ताकि जो हमारी कुल्फ़ी है ना वो एकदम स्मूथ बन जाएगी। तो तब तक एक और चीज़ हमें करनी है, इसे और थोड़ा रिच करने के लिए हम इसमें डालेंगे क्रीम। बस ये क्रीम डालने के बाद इसे एक बार मिलाना है और उसके बाद हम डालेंगे इसमें ये बची हुई कैस्टर शुगर। बस अब इसे एक अच्छा सा उबाल आ जाए और इसके बाद हमारी कुल्फ़ी या कुल्फ़ी का जो बेस है वो तैयार हो जाएगा। अब ये जो पंपकिन हमने पका के जो रखा है इसे हम पीस लेते हैं। पीसने के लिए एक ब्लेंडर जार ले लेंगे और इसे पीस लेते हैं। तो कद्दू की सब्ज़ी तो हम रोज़ ही खाते हैं, कभी-कभी मीठा भी खा के देखिए। चलो इसे पीसना है हमें। तो ये पेस्ट रेडी हो गई है। इसे डायरेक्टली हम इस दूध के मिक्सचर में मिला लेते हैं। ये देखिए एकदम स्मूथ। तो पंपकिन का प्यूरे इसमें हमने मिला लिया है। बस अब लास्ट एक चीज़ बचती है और वो है वॉलनट्स, जो कि हमारा हीरो है पर अब तक हमने इसमें डाला नहीं है। वो मैं डायरेक्टली कुल्फ़ी मोल्ड के अंदर ही डाल दूंगी। तो ये बनने के बाद इसे अब हम बंद कर लेते हैं। अब दो तरीके से इसे हम फिल कर सकते हैं। अब ये मिक्सचर फ़िलहाल बहुत ही गर्म है, या तो आप इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लीजिए और फिर उसके बाद आप कुल्फ़ी मोल्ड में इसे पोर कर लीजिए, या फिर इसे आप गरम-गरम डाल दीजिए और पूरा ठंडा होने के बाद इसे आप फ्रीज़र में रख दीजिए। Choice is yours. तो ये मेरे कुल्फ़ी मोल्ड्स हैं। आप ये अब ज़रूर ध्यान दीजिए कि जो आपके कुल्फ़ी के मोल्ड्स होंगे उसका ढक्कन एकदम टाइट फिटिंग होना चाहिए, जिससे अंदर हवा ना जाए, नहीं तो फिर क्या होता है कि कई बारी कुल्फ़ी में आइस क्रिस्टल्स फॉर्म हो जाते हैं। तो फिलहाल हमने सब कुछ सही तरीके से किया हुआ है। बस इसमें थोड़े से हम वॉलनट्स डाल लेते हैं।
तो वॉलनट्स हमने इसमें डाल दिए हैं और वॉलनट्स डालने के बाद अब हम डाल देते हैं इसमें ये बना हुआ मिक्सचर। बस इसे इस तरह से अंदर पोर कर लेना। वैसे अगर आप किसी को बताओगे नहीं कि इसमें हमने कद्दू डाला है तो कोई बता ही नहीं पाएगा, क्योंकि इसमें केसर का जो फ्लेवर है वो इतना बढ़िया आ रहा है। ये अब पूरी तरह से जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे। वैसे कुल्फ़ी सेट होने में कितना समय लगता है? छः से आठ घंटे। आठ घंटे पकड़ के चलिए, इसे फ्रीज़र में रख दीजिए और भूल जाइए कि आपने कोई कुल्फ़ी बनाई है। आठ घंटे के बाद इसे निकालिए, अच्छी तरह से डीमोल्ड कीजिए और इमीडिएटली इसे सर्व कीजिए। Chilled pumpkin and walnut kulfi. Pumpkin and walnut kulfi. एक गहरे नॉनस्टिक पैन में दूध गर्म करें और साढ़े सात सौ एम एल होने तक बीच बीच में मिलाते हुए पकाएं। एक नॉनस्टिक पैन गरम करें, इसमें डालें कद्दू के टुकड़े, एक चौथाई कप कैस्टर शुगर, एक से दो बड़े चम्मच पानी मिलाएं और शुगर पूरी तरह से पिघलने तक कद्दू नरम होने तक पकाएं। फिर एक स्पैचुला के पिछले हिस्से से मिश्रण को मैश करें और आंच बुझाकर ठंडा होने दें। फिर रिड्यूस किए हुए दूध में डालें केसर, इलायची पाउडर और मिल्क पाउडर और फिर एक बार मिला लें। फिर डालें क्रीम और अच्छी तरह से मिलाएं। अब डालें बचा हुआ कैस्टर शुगर, मिलाएं और एक उबाल आने तक पकने दें। अब पके हुए कद्दू के मिश्रण को ब्लेंड करें और एक स्मूथ प्योरे बना लें। इसे रिड्यूस किए हुए दूध में डालें और इसे अच्छी तरह से एक मिनट तक पकाकर आंच बुझा दें। अब अलग-अलग कुल्फ़ी मोल्ड्स में डालें कुछ कटे हुए कैलिफोर्निया वॉलनट्स और इसमें तीन चौथाई तक भरे पका हुआ कद्दू दूध का मिश्रण। ढके और ठंडा होने तक रख दे। फिर छः से आठ घंटे फ्रीज़र में रख दे। अब कुल्फियों को डीमोल्ड करें, तुरंत परोसे।